सर आज की जो क्लास होने वाली है ना, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट, यानी पूरा चैप्टर आज की क्लास पे डिपेंड है। जिसने पहली क्लास नहीं देखी, दूसरी नहीं देखी, तीसरी नहीं देखी, या जिसने सारी देख ली और आज की क्लास नहीं देखा, तो समझो उसको नहीं आता इन house property का। तो आज हम करेंगे इंटरेस्ट। कहानी समझना, थोड़ा स्टोरी समझना, क्यों बनाया गया इंटरेस्ट और क्या डिडक्शन दिया गया, कैसे डिडक्शन दिया जाता है, सारी बातों का डिस्कशन करेंगे इसके अंदर। सर या इंटरेस्ट की क्या बात करें हम, हम 24 की ही बात कर लेते हैं, हम 24 सेक्शन की ही बात कर लेते हैं। सर सेक्शन 24, बेसिकली सेक्शन 24 जो जाना जाता है ना, वो जाना जाता है हमारा डिडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेक्शन 24 जो जाना जाता है वो डिडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से माना जाता है। और बोला गया कि house property की आप सारी इनकम निकालते हो सर, आप निकालते हो जीएवी, और जीएवी में से व्हाटएवर अमाउंट एमटी आपने पेड किया है तो एमटी माइनस कर देते हो। इसके बाद बचता है एनएवी। सरकार ने बोला कि इस एनएवी वैल्यू पे आपको टैक्स देना है, लेकिन जितने भी एसएससी थे उन्होंने अपोज किया। सर अपोज क्या क्या कहा कि सर एनएवी जब आपने निकाल लिया है, मान लेते हैं आपने पचास पाँच लाख या सात लाख दस लाख रुपए अगर एनएवी निकाल लिया, तो उन्होंने कहा कि सर इसमें से मुझे अब कुछ चीज़ें माइनस करने देना चाहिए। गवर्नमेंट ने बोला क्या माइनस करने, बोला कि हमारे कुछ खर्चे हैं वो खर्चे माइनस करने दीजिए। जैसे हम वाइट वॉश कराते हैं, हम टैब चेंज करवाते हैं, हम इलेक्ट्रिसिटी का काम करते हैं, यानी किराएदार जो रहते हैं ना, किराएदार बोलते हैं हमारे मकान का जो रिपेयर करवाना है वो हमारी जिम्मेदारी है, किराएदार नहीं करा के देगा हमें। कोई डोर खराब हो गया हमें डोर चेंज करवा के देना है, इलेक्ट्रिसिटी का कोई पॉइंट खराब हो गया हमें ठीक करके देना है सर, यानी हमारी जिम्मेदारी। तो हमारे खर्चे हैं, आपने तो 10 लाख रुपए प्योर इनकम निकाल लिया, जो खर्चे हैं वो माइनस नहीं किया, तो हमें सर यहाँ से खर्चे को माइनस करना देना चाहिए। गवर्नमेंट ने कहा ठीक है सर हम आपको खर्चा माइनस करने देंगे। तो गवर्नमेंट इसके लिए लेके आई section 24 sub section A point number 1, बोला चलिए अब आपको हम माइनस करने देंगे। उसको स्टैंडर्ड डिडक्शन का नाम दिया गया। Standard deduction, sir standard deduction जो दिया गया ना, वो बोला गया सर आप 30% माइनस कर सकते हैं ऑफ एन ए यानी बोला कि आपको हम माइनस करने देंगे, ऐसा कि नहीं कि माइनस करने नहीं देंगे, लेकिन हम तीस परसेंट हम दे देंगे इकट्ठा। क्योंकि मैं, हमारे लिए ये बड़ा सरदर्दी है, हमारे लिए बड़ी मुसीबत है कि कौन कितना खर्चा कर रहा है, ज़्यादा कर रहा है, कम कर रहा है, तो उसको डिटरमाइन करना, उसको चेक करना बड़ी सरदर्दी है। हमारे देश की आबादी कितनी है, इतनी सारी आबादी है, इतने सारे एसएससी है, हर किसी का अगर हम बिल देखने बैठ गए तो हमारा income tax तो कभी कोई भरा ही नहीं जाएगा। तो एक तो दे दिया आपको 24 ए में, किस लिए दे दिया गया सर ये? आपके जितने भी खर्चे होते हैं एक्स्ट्रा एक्सपेंस के लिए। ये क्यों दिया गया सर? ये दिया गया एक्स्ट्रा एक्सपेंस के लिए, जैसे पॉइंट नंबर वन रिपेयर के लिए, जो आप करा रहे हो रिपेयर। पॉइंट नंबर टू, आपका रिपेयर में सब कुछ आ गया, आपको एक दे दिया गया। अब मुद्दे की बात आती है कि क्वेश्चंस के अंदर आपको कंफ्यूज करने के लिए रिपेयर देगा कि ऑनर ने रिपेयर कराया, तो उन सभी को क्या करके चलना है, इग्नोर, क्योंकि उसके बदले हमें क्या मिल चुका है, तीस परसेंट। समझे बात आप? यानी अगर सवाल के अंदर, क्वेश्चन के अंदर बोलता है कि एमवी दे रहे हैं, एफआर दे रहे हैं, एसआर दे रहे हैं और रिपेयर करवाए, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया, वाटर बिल पे किया, बहुत सारी चीजें बताया इसके साथ, तो electricity bill, water bill, repair, tap change, electricity switch change, अगर ये सारे खर्चे दे रखे हैं तो सर इनको क्या करेंगे आप, इग्नोर, क्योंकि उसके बदले क्या मिल गया आपको, थर्टी परसेंट। फिर लोगों के पास घर जो था वो हर किसी के पास घर नहीं था। गवर्नमेंट ने कहा कि भैया आपको इनकम को कम करने का हमने, आपने एक ऑप्शन ढूंढा, दूसरा हम दे रहे हैं, आप अपनी इनकम को कम कर लीजिए। बोला कम कर लेंगे, कैसे कम कर लेंगे? बोला कि अगर आप अपना घर को बनाएँगे ना तो हम आपको माइनस करने दे देंगे, लेकिन घर को बनाइएगा तो आप लोन लेके बनाइएगा। तो यानी आप लोन लेके अगर घर को बनाते हैं या लोन लेकर के घर खरीदते हैं या लोन लेके रिपेयर करते हैं तो सरकार का इसमें बड़ा फायदा हुआ। अगर हम लोन लेंगे तो हमारा बैंकिंग का बेनिफिट होगा या नहीं होगा? होगा सर। एक तो हमारा बैंक के अंदर क्या होगा, सही से काम होने लगेगा, लोन लोगे, क्योंकि बैंक का खर्चा कैसे चलता है, लोन से ही चलता है। दूसरा, जैसे ही आपने लोन लिया तो आप क्या करोगे, घर को कंस्ट्रक्शन करोगे या बना बनाया घर खरीदोगे? आप बना बनाया घर भी खरीदते हो, जैसे फ्लैट वगैरह होता है तब भी, और आप बनाते हो तब भी। जैसे ही आप घर बनाना चालू करोगे ना, यहाँ पे लेबर की जरूरत होगी, यहाँ पे सीमेंट की जरूरत है, यहाँ पे ब्रिक्स, बहुत सारे मटेरियल की जरूरत है, यानी बहुत सारा। अब जो सीमेंट फैक्ट्री है उसके अंदर लेबर की जरूरत पड़ेगी, जहाँ पे ईंटें ब्रिक्स वगैरह, ब्रिक्स वगैरह बन रहे हैं वहाँ पे जरूरत पड़ेगी, तो हर जगह जरूरत पड़ेगा। तो गवर्नमेंट को इकोनॉमिक को रिवाइवल करने के लिए कुछ ना कुछ ऐसा पॉइंट करना पड़ता है जिससे कि लोग बाग ये काम करें। तो बोला भैया आप अगर लोन लोगे ना तो लोन की जब रीपेमेंट करोगे आप, जब आप रीपेड करिएगा ना तो वहाँ पे उस जगह पे आपके दो समा चीजें पेमेंट होती है, जिसे हम ईएमआई बोलते हैं ना, इक्वल इंस्टॉलमेंट। तो उसके अंदर एक आपका प्रिंसिपल अमाउंट होता है, एक आपका इंटरेस्ट अमाउंट होता है। तो बोला गया प्रिंसिपल अमाउंट को तो हम 80C में डिडक्शन दे देंगे, वहाँ भी माइनस करो, और इंटरेस्ट को हम एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, वहाँ पे दे देंगे 24 बी के अंदर। ये बी ऐसे ब्रैकेट में रहेगा, ठीक है ना, बी ब्रैकेट में रहेगा, यानी 24 सबसेक्शन बी में आपको किसका डिडक्शन दे देंगे, इंटरेस्ट का। लेकिन बशर्ते आपको घर जो बनाना है वो कैसे बनाना है, लोन लेकर के। तो <coughs> यहाँ पे गवर्नमेंट ने ज़्यादा से ज़्यादा जो काम किया वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे, सोचा लोग जितना ज़्यादा पैसा लेके इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सारा सर्कुलेट हो जाएगा। तो एक गवर्नमेंट का प्लानिंग था। तो जब स्टार्टिंग में गवर्नमेंट आई थी तो गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा जो गवर्नमेंट था वो था हमारा कांग्रेस की सरकार। तो उन्होंने क्या कर रखा था, तीस हज़ार रुपये का डिडक्शन दे रखा था इंटरेस्ट का, सिर्फ और सिर्फ तीस हज़ार रुपये का। तो जब बीजेपी की गवर्नमेंट आई तो उसने इस लिमिट को क्या कर दिया, रिवाइज कर दिया। क्योंकि 1999 में जब अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट में आए तो बीजेपी कांग्रेस की सरकार थी। तो बीजेपी की सरकार ने जब बोला तो बोला कि क्योंकि जब कभी भी कोई गवर्नमेंट आता है तो वो अपना मैनिफेस्टो देता है, यानी बताता है कि हमें बना दो सरकार, हम ये ये कर देंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल केजरीवाल, अगर उन्हें पूछो कि आपको सरकार बनाएँगे तो क्या करोगे, हम बिजली फ्री पानी फ्री, दूसरा कोई उसके पास ऑप्शन नहीं है। उस टाइम पे तो केजरीवाल खैर नहीं थे। अब आ गए भाई बीजेपी। बीजेपी को बोला कि भैया आपको अगर हम सरकार बनाते हैं तो आप क्या करोगे। उन्होंने बोला हम सरकार जब हम हम आएँगे तो सबसे पहले हम इंडिया के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करेंगे, हर जगह पे रोड बनाएँगे, मकान बनाएँगे, बिल्डिंग बनाएँगे, ये हम काम करना स्टार्ट करेंगे, हमारी इकोनॉमिक अपने आप ही चल पड़ेगी रफ्तार में। तो 1999 से पहले हमारा यूपीए की कांग्रेस सरकार थी। 1999 के बाद बीजेपी की गवर्नमेंट आई, जो अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने। उसी टाइम की देन है कि जो नोएडा पूरा देख रहे हो ना, नोएडा उसी टाइम से, या फिर गुड़गांव देख रहे हो उसी टाइम का सारा बसा हुआ, डीएलएफ वगैरह उसी टाइम के आए हुए हैं। क्योंकि उस टाइम गवर्नमेंट ने क्या करा कि भैया बिल्डर जितना मर्जी लोन चाहिए बैंक से लोन लो, हम सपोर्ट कर रहे हैं, मकान बनाओ। अब मकान बन के तैयार, अब बिल्डर बोल रहे हैं इसे बिकवा भी दो। गवर्नमेंट लेके आई फिर स्कीम, बोला कि भैया जो तुम्हें पहले तीस हजार रुपए का डिडक्शन देते थे, अब हम डिडक्शन कितने का कर रहे हैं, डेढ़ लाख का। अब तुम्हारे डिडक्शन कितनी कर देते हैं, लोन लो और सस्ते से सस्ते रेट पे हम लोन दिलवाएँगे और फ्लैट खरीदो। क्योंकि एक तरफ बिल्डर को पैसे दे के बिल्डिंगें तो बनवा दी, अब उसको बेचना भी था, बेचने के लिए पब्लिक को ऑफर दिया और लोन देके करा, और वहाँ पे लिमिट कितना कर दिया उन्होंने, बढ़ा दिया डेढ़ लाख। तो 1999 से 2004 तक बीजेपी की गवर्नमेंट रही, उसके बाद फिर दोबारा यूपीए आ गई, तो डेढ़ लाख डेढ़ लाख डेढ़ लाख डेढ़ लाख डेढ़ लाख चलता रहा। फिर इस डेढ़ लाख को जब दोबारा फिर से बीजेपी आई तो उन्होंने इस डेढ़ लाख के लिमिट को बढ़ा के कर दिया दो लाख। डिडक्शन के लिए कितना कर दिया? दो लाख। तो हम आज के पॉइंट में क्या समझने वाले हैं सर? 24 ए में कुछ समझने और समझाने लायक है नहीं। 24 बी के कब कब लोन लिया गया तो कितना लोन डिडक्शन में मिलेगा। समझ में आ रहा है बात? मुद्दे की बात क्या है? क्योंकि आपका मेन जो सेक्शन होगा 24 बी, 24 बी लास्ट में एग्जामिनर ऐसा पॉइंट डालेगा जिस पर पूरा क्वेश्चन डिपेंड करेगा। क्योंकि हायर लोअर ये सब तो आप देख ही रहे हो, इतने सारे क्वेश्चन के इसमें कुछ है ही नहीं। अगर आपको पाँच सवाल दे दो तो पाँच सवाल में फटाफट देख के ही बता दोगे इसका जीएबी ये होगा। कोई दिमाग तो लगाना नहीं है, बस अमाउंट देखा जीएबी, दिमाग लगाना पड़ेगा कहाँ सर? 24 बी के अंदर, इंटरेस्ट के अंदर कि कितना इंटरेस्ट माइनस करने दिया जाए। तो सिंपल सी बात है, 24 बी के अंदर दो पार्ट दिखा गया। दो पार्ट क्या था सर? अब उस पूरे पॉइंट्स को मैं एक बार आपको समझा देता हूं 24 बी क्या कहता है, और कुछ एक पॉइंट था जिसको हमें ध्यान में भी रखना है। सर ये पूरा हमारा है 24 बी। सर क्या कहता है 24? कहता है 24 B interest on loan taken for construction या रिपेयर ऑफ हाउस। 24 बी कहता है कि आपको लोन जो लेना है वो या तो आप कंस्ट्रक्शन के लिए लीजिए या खरीदने के लिए लीजिए या रिपेयर के लिए। अब लोन दो तरीके के इंसान हो सकते हैं, एक तो मैं अपना घर पर्सनल बनवा रहा हूं और मैंने लोन लेके बनवाया, या हो सकता है कि एक मैंने लोन लेके घर बनवाया और घर किराए पे है, दोनों पॉसिबिलिटी है। तो अब यहां पे मुद्दे की बात है, दो पॉइंट हो सकता है, when house is self occupied तब, और when house is let out तब। जब हाउस हमारा लेट आउट होगा ना तो उसका मतलब क्या एनएवी वहां पे जीरो हो सकता है क्या, बताइए? नहीं, कुछ ना कुछ तो होगा सर, एनएवी कुछ ना कुछ तो रहेगा। तो जब आपका हाउस लेट आउट है तो नो लिमिट, वहां पे कोई लिमिट नहीं रखा गया सर, यानी किसका लिमिट नहीं रखा गया sir? Full interest allowed as deduction in 24 B. बोला गया कि घर अगर आप किराए पे दे रखा है और फिर आपने कोई कर्जा वगैरह ले रखा है, और कर्जा लेना सिर्फ एक ही पर्पस के लिए, घर बनाने के लिए, ये नहीं कि आपने कर्जा ले लिया और उस पैसे को आप कहीं और यूज कर रहे हो, तो आपका ऐसा अलाउड नहीं होगा। यानी जो लोन लिया है वो घर बनाने के लिए या घर खरीदने के लिए ही होना चाहिए। तो बोला गया कि अगर आपने मकान मान लेते हैं कि एक फ्लोर किराए पे दे रखा है, मैंने डिसाइड किया कि मैं चार फ्लोर और बना लेता हूँ, पैसे तो आ ही रहे हैं, एनएवी तो है ही है, तो उस हिसाब से वहां पे एनएवी जीरो नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर घर लेट आउट है और उस घर के लिए आपने लोन लिया है तो इंटरेस्ट की डिडक्शन कितनी मिलेगी? तो गवर्नमेंट ने बोल दिया कि कोई लिमिट नहीं है, आप पांच लाख रुपए का ब्याज पे करोगे पांच लाख रुपए माइनस कर लो, दस लाख का पे करोगे तो दस लाख का माइनस कर लो। अब सवाल आता है सर माइनस कर लो, माइनस कर लो, कहां से माइनस करने की बात कर रहे हो? तो एक बार मैं छोटा सा फॉर्मेट बना दूं जिससे कि आपको क्लियर हो जाए। सबसे पहले होता है एमवी, एमवी के बाद क्या होता है? एफआर। एफआर में से दोनों जो, इसके बाद क्या होता है? एसआर। और एसआर इन सब में से अगर देखा जाए तो जो भी आता है वो आता है ईआर, माइनस प्लस करके ईआर में से हम क्या करते हैं? ए ट्रिपल आर, और इन दोनों में से हायर लोअर जो भी निकलता है वो आता है जीएवी। सर जीएवी में से माइनस करते हैं सर एमटी, एमटी में से माइनस करने के बाद आ जाता है सर एनएवी, और एनएवी जो होता है उसके अंदर से दो चीजें माइनस करना अलाउड है, नंबर वन ट्वेंटी फोर ए जो कि थर्टी परसेंट है, और नंबर दो दूसरा जो हमें मिलता है डिडक्शन के लिए वो मिलता है ट्वेंटी फोर बी जो कि होता है interest on borrowing capital. Sir interest का डिडक्शन है या प्रिंसिपल का नहीं है। अगर मैंने एक लाख रुपए का किस्त दिया है जिसमें से बीस हजार ब्याज है और अस्सी हजार प्रिंसिपल है, तो ट्वेंटी फोर बी में क्या डिडक्शन मिलेगा? बीस हजार रुपए का डिडक्शन मिलेगा। ट्वेंटी फोर बी में क्या मिलेगा हमें? बीस हजार रुपए का डिडक्शन मिलने वाला है। तो सर अगर आपने घर को किराए पे दे रखा है तो कितना इंटरेस्ट माइनस कर सकते हो? नो लिमिट। लेकिन अगर घर आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो ऐसे सिचुएशन में हम देखेंगे कि आपने लोन कब लिया है। अगर आपका घर जो है वो सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो हम चेक करेंगे सर, क्या चेक करेंगे सर कि आपने लोन लिया कब है। अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो इस सिचुएशन में डिडक्शन विल बी अलाउड। या तो डिडक्शन आपको मिलने वाला है सर दो लाख का, या मिलने वाला है कितने का? तीस हजार। कब दो कब तीस। या तो आपने लोन लिया होगा एक चार दो उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले, या फिर लोन लिया होगा एक चार उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद। अगर एक चार उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले आपने लोन लिया तो लोन लिया होगा दो पर्पस होगा, या तो आपने लिया होगा कंस्ट्रक्शन के लिए या फिर रिपेयर के लिए, कंस्ट्रक्शन या परचेज। तब तो सर यूपीए की गवर्नमेंट थी और यूपीए की, बीजेपी की, सॉरी कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, उस टाइम पे कितनी मैक्सिमम लिमिट थी सर? किसी काम के लिए लो आपको तीस हजार रुपए का मैक्सिमम डिडक्शन दे दिया जाएगा। यानी आपने अगर लोन ले रखा है सर, किस लिए लोन लिया है? लोन घर बनवाने के लिए लिया हो, चाहे घर रिपेयर के लिए हो, और लोन लिया हो उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले, तो आप कितना माइनस कर सकते हो? तीस हजार। लेकिन वही आपका घर किराए पे हो और लोन भले ही आपने उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले का ले रखा हो, तो कितना इंटरेस्ट माइनस कर सकते हैं हम? कोई लिमिट नहीं है। ये लिमिट जो है बच्चे भूल जाते हैं, इतनी बार ये लिमिट को याद करना पड़ता है, वो भूल ही जाते हैं कहीं मैक्सिमम लिमिट भी है। तो यहाँ पे कितना है मैक्सिमम लिमिट? तीस हजार। और जो रेंटेड घर है वहां के लिए लोन ले रखा है तो कितना मैक्सिमम लिमिट है? कोई लिमिट नहीं है सर। इसके बाद व्हेन आपने लोन लिया है आफ्टर एक चार उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद, तो गवर्नमेंट ने कैटेगराइज कर दिया कि रिपेयर कराओगे तो रिपेयर कराओगे तो हम कम डिडक्शन देंगे, दैट इज कितना? थर्टी थाउजेंड रुपीज। लेकिन अगर आप घर खरीदोगे या घर बनवाओगे तो डिडक्शन कितना कर दिया गया आपको? मैक्सिमम दो लाख रुपए कर दिया गया। अगेन देखिए फटाफट से, आपने लोन दो पर्पस के लिए लिया होगा, या तो लिया होगा आपने सेल्फ ऑक्यूपाइड घर के लिए या लेट आउट। लेट आउट घर के लिए लिया तो इंटरेस्ट का कोई झंझट ही नहीं, इंटरेस्ट टोटल मिल जाएगा जितना भी आपके है, कोई लिमिट नहीं है। लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड लिया होगा तो आपको देखना पड़ेगा कि लोन किस पर्पस के लिए लिया है। 1999 के बाद अगर रिपेयर के लिए ले रखा है तो तीस हजार, अदरवाइज आपको दो लाख। अगर 1999 से पहले का लोन है तो कुछ किसी भी वर्क के लिए लिया हो तो वो कितना होगा आपका तीस, आपका तीस हजार रुपये। अब ये दो लाख की लिमिट मैक्सिमम है, आपके दो घर के लिए लोन लो, तीन घर के लिए लोन लो, सबका मिला के दो लाख है एग्रीगेट। पहले क्या था कि मैंने एक घर लिया वो भी सेल्फ ऑक्यूपाइड, दूसरा घर लिया वो भी सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसके लिए भी लोन लिया, इसके लिए भी लोन लिया, यहाँ भी दो लाख का डिडक्शन ले रहा हूँ, यहाँ भी दो लाख का डिडक्शन ले रहा हूँ। तो गवर्नमेंट ने लास्ट ईयर इसको रिवाइज कर दिया और बोला कि भैया आप टोटल देंगे हम आपको दो लाख। तो एक कॉन्सेप्ट था सिचुएशन में 23 में when more than two house, more than two house, तो वहां पे इंटरेस्ट का इंटरेस्ट का पॉइंट वहां पे है, इसलिए हम उसे बाद में करेंगे, पहले ये कर रहे हैं, ठीक है। अगर 1999 से पहले तो तीस हजार, उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद तो तीस हजार और दो लाख रुपए। कुछ बातों का यहाँ पे ध्यान रखना है जो कि मैंने नोट में मेंशन कर दिया। Sir loan taken for house किसके लिए लेना है? सिर्फ घर के लिए। If fresh loan taken for both interest allowed. मान लेते हैं एक लोन चल रहा है, इस लोन का रेट महंगा है, इस लोन को चुकाने के लिए मैंने एक और लोन ले लिया, तो दो दो इंटरेस्ट जा रहा है, एक पुराने वाले लोन का एक नए वाले लोन का, तो दोनों का इंटरेस्ट हमें अलाउड हो जाएगा एज अ डिडक्शन। समझ में आ रही है आपको बात? मैंने एक लोन लिया बीस लाख रुपए का, बीस लाख का लोन लिया, उस टाइम पे रेट बड़ा महंगा था, वो दस परसेंट पे था। अब पांच साल बाद किसी बैंक ने ऑफर दिया कि आपका लोन मेरे पास कन्वर्ट करवा लीजिए, आपको सात परसेंट देना पड़ेगा, तो मैं एक और लोन ले रहा हूँ, एक पुराना लोन, दो दो लोन हो गया, दोनों का इंटरेस्ट कभी ना कभी जाएगा, तो दोनों के इंटरेस्ट के लिए आपको जो डिडक्शन मिलेगा वो ट्वेंटी फोर बी में मिल जाएगा सर। तीसरा नोट, एनी कमीशन ब्रोकरेज, कुछ भी दलाली वगैरह पेमेंट करते हो, बैंक में गए, मैनेजर से बोले मेरा लोन पास करवा दो, आपको बीस हजार दे दूंगा, टेन परसेंट दे दूंगा, तो ये जो भी कमीशन ब्रोकरेज आप बैंकर को दे रहे हो ये डिडक्शन अलाउड नहीं होगा। आपका खर्चा जरूर है लेकिन ये अलाउड नहीं होगा। अगर आपने लेट पेमेंट किया, मैंने पॉइंट नहीं लिखा, आपका ईएमआई बाउंस हो गया, तो ईएमआई बाउंस होने के बाद तो आप सभी को पता ही है, ईएमआई आपने नहीं भरा तो क्या लगता है, पेनल्टी लगता है। तो आपने जब आगे पेमेंट किया तो इंटरेस्ट भी पे किया, प्रिंसिपल भी पे किया और पेनल्टी भी पे किया, तो उस पेनल्टी का डिडक्शन नहीं मिलेगा, सिर्फ ब्याज का डिडक्शन मिलने वाला है। Interest allowed on paid as well as due, एक बात यहां ध्यान देने वाला है, जो हमारा म्युनिसिपल टैक्स था पेमेंट करोगे तभी डिडक्शन मिलेगा, लेकिन इंटरेस्ट में ये एप्लीकेबल नहीं होता। इंटरेस्ट के अंदर आपने पेमेंट किया हो चाहे ना किया हो तब भी आपको डिडक्शन क्लेम कर सकते हो ट्वेंटी फोर बी में। अगेन बताइए, अगर आप जवाब दीजिए कमेंट में भी, आप सब भी बताइए कि अगर मैंने लोन लिया है, मेरा घर रेंटेड है, ठीक है, मैं एग्जांपल ही ले लेता हूं ताकि आप मुझे जवाब देना।
चलिए सर, मैंने मैंने लोन लिया है और हाउस क्या है, रेंटेड है सर, बताइएगा जवाब। और मेरा पचास लाख रुपए का लोन है, ईएमआई मेरा दस लाख रुपए का गया, जिसमें से चार लाख रुपए का इंटरेस्ट, ऐसा एग्जांपल ले रहे हैं, और छह लाख रुपए का प्रिंसिपल है। अब बताइए इंटरेस्ट कितना डिडक्शन मिलेगा? चार लाख या मैक्सिमम लिमिट दो लाख? फटाफट बताइए। चार लाख रुपए। कुछ बच्चे अभी दो लाख कह रहे हैं, कुछ बच्चे चार लाख कह रहे हैं। तो यहाँ पे कितना मिलेगा? चार लाख। सर चार लाख, वैसे तो दो लाख दो लाख कर रहे थे बड़ी देर से, अब चार लाख क्यों? क्योंकि ये घर रेंटेड है, लेट आउट है। अगर यही मैं कर देता सेल्फ ऑक्यूपाइड तो आपका भले ही चार लाख का ब्याज आपने पेमेंट किया, but deduction will be allowed only two lakh rupees subject maximum. ठीक है, क्लियर है ये वाला पॉइंट आपको? इसके अंदर मुद्दे की बात और सबसे बड़ी टेंशन पता है कब आती है और लोगों ने क्या अपोज किया, ध्यान से सुनना। गवर्नमेंट ने रूल बनाया, ठीक है भाई रूल बनाया। अब बताइए मुझे एक बड़ा आसान सा सवाल, क्या घर रातों रात बन सकता है? टाइम लगेगा, it will be taking time. Sir कितना टाइम लगेगा बताते हैं अभी। सर रातों रात घर नहीं बनाया जा सकता, बड़ी सीधी सी बात है। घर बनाने में साल भर भी लग सकता है, छह महीने भी लग सकता है, दो महीने भी लग सकता है, पाँच साल भी लग सकता है, दस साल भी लग सकता है। मैंने देखा हुआ है। एक अभी यहाँ पे बिल्डिंग बन रहा है जहाँ नियर बाय मैं नेताजी सुभाष पैलेस में आपने देखा होगा, शायद आप बचपन से देख रहे होगे, बड़े हो गए, अभी तक नहीं बना, जो पीपी ज्वेलर्स के साथ में नहीं बना अभी तक वो। तो मैं तो उसको देख रहा हूँ बारह साल से, अभी तक तो नहीं बना वो। तो बहुत टाइम भी लग सकता है। गवर्नमेंट ने बोला कि आप लोन लेके काम करिए। मैंने लोन लेके एकदम अच्छे से काम करना स्टार्ट किया। मान लो लोन मैंने ले लिया सर, एक चार दो हजार पंद्रह में लोन ले लिया। गवर्नमेंट ने कहा लोन लो और हम आपको देंगे डिडक्शन। मैंने कहा बड़ी अच्छी बात है, लोन लेने के बाद हम डिडक्शन के लिए एलिजिबल है तो अब तो डिडक्शन मिलेगा हमें। और income tax रिटर्न फाइल करने गए। देखिएगा हुआ क्या, 2015 का जो डेट कंप्लीट होगा वो होगा 31। मैं 31/3/2016 में गया और 16 में मैंने बोला सर हम आप फाइल करना जा रहे हैं अपना रिटर्न।
और पंद्रह में लिया, थोड़ा लंबा सा प्रोजेक्ट था, मैंने कमर्शियल पर्पस के लिए लिया, अभी ना तो किराए पे कुछ भी नहीं है, अभी थोड़ा लंबा प्रोजेक्ट है। और जो मैंने घर जो लिया था ना प्लॉट, अभी प्लॉट पे सिर्फ और सिर्फ बस नींव ही डाली है और थोड़ा सा वॉल बाउंड्री टाइप का मैंने डाल दिया, थोड़ा सा बाउंड्री टाइप का डाला है, हुआ नहीं, एक साल इतना ही काम चला, कोई भी रीजन हो सकता है। मैं गया सर, मुझे, मैंने कहा अभी घर किराए पे तो है नहीं, तो सर इसका मेरा सैलरी से इनकम था पांच लाख, और मैंने बोला सर एचपी से इनकम मैं बता देता हूं, मेरा घर किराए पे नहीं है तो जीएवी क्या एनएवी क्या आ जाएगा, जीरो, क्योंकि किराए पे तो है नहीं, अभी तो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जीरो। और मैंने कहा ट्वेंटी फोर ए माइनस करूंगा मैं, बोला करो जीरो। मैंने बोला ट्वेंटी फोर बी भी माइनस करूंगा मैं, क्योंकि लोन लेने का मतलब क्या बैंकर बोलेगा अभी घर नहीं बना तो ब्याज मत दो? बैंकर क्या कहेगा, लोन लिया तो भैया ब्याज चालू हो गया। इस साल, इस साल में मैंने ब्याज का पेमेंट किया सर, और ब्याज का पेमेंट किया पचास हजार, ठीक है, और मैंने पचास हजार यहां से माइनस कर लिया तो मेरा माइनस का पचास आ गया, that is मेरी इनकम बन गई चार लाख। और मैंने सरकार को अपना कंप्यूटेशन दिया कि भैया चार लाख पचास हजार रुपए की मेरी इनकम है। कैसे बोला उसने, मैंने बोला देखो सैलरी कमाया पांच लाख, या फिर मैं थोड़ा और इंटरेस्टिंग कर दूं, मैं इसको पांच लाख पचास हजार कर देता हूं और यहां पे मेरी इनकम कितनी आ जाएगी सर, पांच लाख। और मैं बोलूंगा सर मैं आपको क्यों टैक्स दूं, मेरी इनकम कितनी है पांच लाख रुपए, क्योंकि पचास हजार तो देखो मेरा आपने बोला डिडक्शन अलाउड है तो माइनस में इनकम आ गया, और साढ़े पांच लाख का मेरा पॉजिटिव इनकम और पांच लाख रुपए पचास हजार रुपए का नेगेटिव इनकम, मेरी इनकम कितनी बन गई पांच लाख रुपए, तो मैं क्यों टैक्स दूं। गवर्नमेंट ने बोला अच्छा भाई घर दिखाओ, मैंने बोला ये रहा, बन रहा है, अंडर कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है, इसके लिए लोन लिया, सारे सर्टिफिकेट दिखाए। उसने बोला घर दिखाओ, मैंने बोला ये घर तो है। बोला सर आप एक बार सेक्शन तेईस, सेक्शन जो चार्जेबिलिटी का बाईस पढ़िए, वहां पे बोला गया घर होगा और उसका तभी आपका house property के इन, इनकम के अंडर काउंट होगा। अगर घर होगा तभी income house property के अंदर काउंट होगा, ये तो आपका घर ही नहीं है। घर का मतलब छत भी होना चाहिए, पूरा कंस्ट्रक्ट होना चाहिए, वेल बिल्ड होना चाहिए। मैंने बोला सर घर नहीं है तो क्या? बोला घर नहीं है तो house property की इनकम कौन सी, house property है ही नहीं। जब house property है ही नहीं तो ट्वेंटी फोर बी कहां से आएगा? ट्वेंटी फोर बी तभी जिंदा होगा जब आपके पास घर होगा, नहीं तो ट्वेंटी फोर बी नाम की कोई चीज नहीं है। यानी गवर्नमेंट ने मुझे ये माइनस करने नहीं दिया और मेरी इनकम पांच लाख पचास हजार पे मैं टैक्स देने के लाइबल हो गया। आप बताइए कहीं ना कहीं ये गलत है?
गलत है। तो लोगों ने इसका बहुत अपोज किया कि भैया ऐसा थोड़ी होता है, आपने लोन दिलवा दिए और डिडक्शन के टाइम पे आप हमें दिखा रहे हो सेक्शन 22, लोन तो दिलवा दिया लेकिन डिडक्शन के टाइम पे आप सेक्शन 22 का हवाला दे रहे हो, घर नहीं है। अब पाँच साल मेरे मकान को बनने में लग जाएगा तो उसके हिसाब से क्या पाँच साल तक मैं अपना इंटरेस्ट बेकार जा रहे हैं मेरे? तो गवर्नमेंट ने उसके हिसाब से देखा कि सर अगर आपकी पाँच साल तक, अगर पाँच साल तक आपकी इनकम, पाँच साल तक अगर आपकी इनकम मतलब कि लोन ले रखा है, टैक्स जा रहा है या फिर इंटरेस्ट लोन ले रखा है, आपको सबसे बड़ी चिंता किसकी थी? आपकी सैलरी इनकम थी साढ़े पांच लाख, उसके लिए आपने गवर्नमेंट से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया सर साढ़े पांच। आपकी टेंशन है कि आपको ट्वेंटी फोर बी मिला या नहीं मिला? क्यों नहीं मिला? क्योंकि house property नहीं है आपके पास। आपको ट्वेंटी फोर बी कब मिलेगा? जब आपके पास house property होगा। इसके चक्कर में गवर्नमेंट को फिर एक और पॉइंट लेके आना पड़ा और समझाना पड़ा कि भैया देखो आप टेंशन मत लो, आपका हम अपने सेक्शन 22 के अंदर कोई चेंजेस तो नहीं लाएंगे, लेकिन हम ये प्रॉमिस करते हैं कि आप जितना भी ब्याज पेमेंट करोगे, जितना भी आप ब्याज का पेमेंट करोगे, उस ब्याज का हम आपको बाद में बेनिफिट दे देंगे, लेकिन अभी तो बेनिफिट नहीं देंगे। यानी सर मैंने यहां पे मान लेते हैं ब्याज पेमेंट किया पचास हजार और मेरा घर बना ही नहीं, चल रहा है भाई, यहां आ गए हम, डेट आ गया एक चार दो हजार सत्रह, खत्म हुआ मेरा ये इकतीस तीन दो हजार, अभी तक घर नहीं बना, सिर्फ घर का नींव भी है और थोड़ा बहुत छत वगैरह बनाना चालू चल रहा है, एक साल नहीं मिला सर इंटरेस्ट। इसके बाद हम फिर आगे गए, हमारा अगला डेट आ गया, अगला साल आ गया, क्या आ गया एक चार दो हजार अठारह, और खत्म कब होगा? एक चार दो हजार उन्नीस को खत्म होगा। सर जो ये वाला साल था, ये वाला साल जो है, क्या इसमें आपने ब्याज पेमेंट किया है? जी हाँ ब्याज पेमेंट किया है, बिल्कुल पेमेंट किया है। कितने का ब्याज पेमेंट किया है सर? यहाँ पे भी मैंने पचास हजार का पेमेंट किया। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं सर। अगला साल जो खत्म हुआ आपका, ये वाला साल, जो ये वाला साल खत्म हुआ है आपका इकतीस तीन तक, यहाँ ब्याज किया, मैंने बोला हाँ बिल्कुल जी यहाँ ब्याज पेमेंट किया है, कितने? तीस हजार का। यानी घर बना नहीं, फाइनली मेरा घर जो है वो बन के तैयार हुआ पंद्रह अगस्त दो हजार अठारह में, यानी आजादी वाले दिन घर बन के फाइनली मेरा तैयार हो गया। और ये रहा मेरा घर, घर बन के तैयार हो गया। अब समझिएगा बात को, बात को समझिएगा। पंद्रह अगस्त को घर बन के तैयार हो गया, यानी एक चार दो हजार उन्नीस से लेके इकतीस तीन दो हजार बीस में हमारा घर बन के तैयार है।
बहुत बच्चों को ये थोड़ा सा डाउटेबल रहता है, लेकिन समझ जाओगे तो कोई डाउट नहीं रहेगा। यहाँ सैलरी इनकम सैलरी इनकम कितनी थी मेरी? पांच लाख पचास हजार। और मेरा ट्वेंटी फोर बी जो कि मैं इंटरेस्ट का एज अ माइनस बेनिफिट लेना चाहता था, पचास हजार नहीं दिया। क्या बोल के नहीं दिया? क्योंकि आपका घर नहीं बना। ठीक है सर, अगले साल जैसे आए फिर से मेरी इनकम, सैलरी इनकम मान लेते हैं मेरा छह लाख, माइनस में करने के लिए गया ट्वेंटी फोर बी का डिडक्शन लेके नेगेटिव लाना चाहता था, फिर से गवर्नमेंट ने क्या मुझे डिडक्शन दिया होगा? नहीं दिया होगा सर, फिर नहीं दिया मुझे। अब अगले साल आ जाते हैं, अगला साल कहां से कहां तक है सर? आ, ये रहा, ये छोटा सा बना रखा है मैंने, ये है। फिर से मैं सैलरी पेमेंट करने गया होगा और सैलरी के बाद अभी भी फिलहाल कहां से कहां था, एक चार से ये तीस हजार, अभी भी घर नहीं बना, थोड़ा सा हम पेंडिंग छोड़ देते हैं। नहीं, सत्रह अठारह और अठारह और उन्नीस, अच्छा उन्नीस में बना होगा, बिल्कुल बिल्कुल राइट राइट, उन्नीस और बीस, ठीक है। तो सर यहां पे इस वाले साल में भी हमारा घर नहीं बना, पहले पिछला क्लियर करेंगे। यानी सर इस सेशन के अंदर इस ड्यूरेशन में हमारा घर नहीं बना था तो इंटरेस्ट नहीं मिला, इस ड्यूरेशन में भी हमारा घर नहीं मिला तो इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिला, और इस ड्यूरेशन में भी, इस ड्यूरेशन में भी हमारा घर नहीं बना तो इंटरेस्ट का डिडक्शन। अब रही बात इस ड्यूरेशन की बात करते हैं। सर कौन से ड्यूरेशन की बात कर रहे हैं? इस ड्यूरेशन की। घर बन गया, मैं गया सरकार के पास सैलरी पांच लाख, और इस साल का जो ब्याज है ना, इस साल का ब्याज है मान लेते हैं कि पचास हजार, और मैंने बोला लेस एचपी इनकम, एचपी से मेरा लॉस है सर, और ट्वेंटी फोर बी के अंदर और पचास हजार। सरकार ने कहा कि भाई हमने आपको हर बार समझा दिया है कि घर बने तब आना, आपका घर बन गया है तो मैंने इस साल में कहा सर घर बन चुका है, डिडक्शन ले चुके हैं। गवर्नमेंट आएगी देखने के लिए, वेरीफाई करने के लिए घर है या नहीं है, घर है या नहीं है, है घर, तो घर है तो इस साल तो डिडक्शन ले लिया। अब ध्यान से सुनिएगा, पंद्रह से सोलह, मैंने कुछ डेट गलत लिख दिया, बच्चे बोल रहे हैं सोलह से, चलो डेट फटाफट से चेंज कर देते हैं, डेट चेंज कर देते हैं, ये होगा एक चार दो हजार सोलह, इसलिए वहां डेट थोड़ा सा अलग हो गया था, है ना, डेट चेंज कर देते हैं, कुछ बच्चे कह रहे हैं, तो ये रहा ये इकतीस तीन सत्रह, ठीक है, और मैं साफ साफ डेट कर देता हूं तो सो that आपको क्लियर विजुअल हो। फिर आपसे एक सवाल पूछा जाएगा। अब ये सत्रह के बाद ये भी सत्रह आ जाएगा, है ना, ये भी क्या आएगा एक चार सत्रह, और इसके बाद ये वाली जो डेट है, ये आएगा इकतीस तीन, ये थोड़ा छोटा बन गया ना, कोई बात नहीं, समझ में आना चाहिए, अठारह। ये थोड़ा गैप कम रह गया अठारह। अब ये क्या आएगा एक चार, ये लो अठारह। और ये आएगा हमारा अब जो पहले लिखा था अठारह। देख लो भाई डेट एक बार सही लिखा ही नहीं लिखा। ये आएगा उन्नीस, डेट देख लो एक बार, कुछ बच्चे डेट को कैच कर रहे हैं, वैसे तो समझने का कॉन्सेप्ट था। पंद्रह से सोलह, सोलह से सत्रह, सत्रह से अठारह, अठारह से उन्नीस, दैट्स क्लियर है। यानी सर एक डेट को मैं, एक डेट की मैं बात कर रहा हूं सर, कौन सी डेट की बात चल रही है, ध्यान दीजिएगा, मैं बात कर रहा हूं सर यहां से यहां तक घर बन के तैयार नहीं हुआ, इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिला। यहां से यहां तक घर बन के तैयार नहीं हुआ, इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिला। यहां से लेके यहां तक घर बन के तैयार हुआ, इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिला। घर किस दिन बन के तैयार हुआ सर? घर तैयार हुआ इस दिन बन के, यानी साल में, स्टार्टिंग में नहीं, मिड में, तीन महीने चार महीने कभी भी। और इस साल में जब घर बन के हमारा तैयार हो गया है तो ऐसे सिचुएशन में इस साल का डिडक्शन मिला या नहीं मिला? सर मिल गया, इस साल का डिडक्शन मिल गया, इस साल का हमें इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल गया और कोई दिक्कत नहीं हुई। अब यहां पे मुद्दे लड़ाई की बात क्या होगी, आपको अफसोस कौन से इंटरेस्ट का होगा? आपके इंटरेस्ट मैं बता दूं कितने कितने हैं, आप मुझे सिर्फ जवाब दीजिएगा कि आप किस इंटरेस्ट के लिए परेशान हो। ये पचास हजार सर, ये भी पचास हजार सर, ये तीस हजार और यहां पे पचास हजार। तो आपका नंबर वन पॉइंट डाल देते हैं, नहीं तो दो दो बार है ना पचास हजार, टू पॉइंट, थ्री पॉइंट और फोर पॉइंट। आपके पास चार जगह इंटरेस्ट है, आपको किस इंटरेस्ट का दुख है और किस इंटरेस्ट के लिए सरकार से बोलोगे कि इसका बेनिफिट मुझे मिलना चाहिए? कितने पॉइंट के बोलोगे आप बताइए, कितने पॉइंट के बोलोगे? पहले फर्स्ट पॉइंट के लिए सरकार से बोलोगे कि मुझे इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलना चाहिए, बोलेंगे। सेकंड पॉइंट के लिए बोलेंगे क्या? बोलेंगे। थर्ड पॉइंट के लिए बोलेंगे क्या? बोलेंगे। फोर्थ पॉइंट के लिए बोलेंगे क्या? नहीं बोलेंगे। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है, थोड़ा सा। एक बार और मैं फिर एक एग्जांपल लेता हूं, फिर मुझे बताइएगा, जिसका जब तक ये एग्जांपल क्लियर नहीं होता तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। चलिए सर एक और एग्जांपल ले लेते हैं, थोड़ा ये मैसअप हो गया, कोई बात नहीं, एक और एग्जांपल लेते हैं आपके लिए। मैं सारी बातें लिखूंगा, आप ध्यान दीजिएगा। एक साल, अब थोड़ा गैप दे के लिख लेते हैं ना। एक चार दो हज़ार अठारह और यहाँ कहीं इकतीस तीन, चले पूरा डेट ही लिख देते हैं। एक चार दो हज़ार उन्नीस, एक चार दो हज़ार बीस, एक चार दो हज़ार इक्कीस। और सर ये इकतीस तीन, देखते हैं आपको कितना समझ में आया, जिसको नहीं समझ में आया और ध्यान से देखना है। सर जिसको समझ में नहीं आया उसे और कंसंट्रेट करके देखना है। ठीक है सर। अब यहाँ से यहाँ तक घर मेरा बन के कंप्लीट, मैंने बोला नहीं हुआ। सर यहाँ से जब स्टार्ट हुआ साल, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ भी घर कंप्लीट नहीं है। सर यहाँ से यहाँ तक भी मेरा घर कंप्लीटेड नहीं है। यहाँ पे मेरा घर कंप्लीट कब हुआ सर? यहाँ पे घर मेरा बन गया है, इसको ध्यान दीजिएगा। मैं दो बार इस एग्जाम्पल को करवा रहा हूँ ताकि आप भूलो ना। यहाँ से यहाँ पे हमारा घर कंप्लीट हुआ है और तारीख क्या है सर? एक जनवरी, एक जनवरी 2022, एक जनवरी 2022 में मेरा मकान बनके तैयार और हम रहने के लिए रेडी हैं। ठीक है, अब हम बात करें सर, क्या बात करना है सर? यहाँ पे मेरा जो इंटरेस्ट था वो बीस हजार था, यहाँ पे जो मेरा इंटरेस्ट था वो तीस हजार था, यहाँ पे जो मेरा इंटरेस्ट था वो पांच हजार था, या मान लेते हैं पचास हजार था। कोई भी एक एग्जाम्पल लेना है, ऐसा मत बोलना सर ब्याज कैसे बढ़ रहा है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल में कुछ भी हो सकता है। और यहाँ पे जो इंटरेस्ट है वो मान लेते हैं चालीस हजार था। ठीक है, अलग अलग इंटरेस्ट है, बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार। मेरा हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, मेरा हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, फटाफट कमेंट में भी बताइएगा। इस साल जिसपे क्रॉस लगाया है इसका मतलब घर बना नहीं है। मैं यहाँ पे गया house property की, मतलब कि अपना इनकम निकालने, तो क्या मैंने 24 बी का डिडक्शन क्लेम कर लिया होगा या नहीं किया होगा? सर नहीं किया, यानी सर ये मुझे 24 बी का डिडक्शन मिल जाना चाहिए था, जो कि था बीस हजार का, जो कि मुझे नहीं मिल पाया, तो सरकार ने मेरे बीस हजार रुपए के डिडक्शन नहीं दिए अभी। सर यहाँ पे भी मैं टैक्स भरने के लिए गया, और जब मैं यहाँ पे टैक्स भरने के लिए गया तो बताइए सैलरी इनकम तो लिखा मैंने, मान लेते हैं पांच पचास, माइनस मैं करने के लिए गया, अब ध्यान दीजिए कुछ बच्चे सोचेंगे सर ट्वेंटी फोर बी कैसे, माइनस करने गया एचपी के अंदर ट्वेंटी फोर बी का लॉस करके तीस हजार रुपए, क्या सरकार ने ये मुझे अलाउड कर दिया होगा?
नहीं किया होगा। कोई बच्चा बता सकता है कि सर ये तीस हजार रुपए का इंटरेस्ट अलाउड क्यों नहीं किया होगा? क्योंकि घर नहीं बना, क्योंकि सेक्शन 22 कहता है कि आपका घर प्रॉपर्टी, house property होना, तो 22 के हिसाब से घर नहीं और 22 नहीं, क्योंकि 22 तो बोलता है house property, इसे बोलेंगे। 20 जब 2 फुलफिल नहीं करोगे तो house property की इनकम भी नहीं होने वाला। ठीक है, चलिए सर, मैंने दो चीजें सेक्रीफाइस कर दिया सर, ये बीस हजार रुपए का भी बेनिफिट नहीं ले पाए सर, इस तीस हजार रुपए का भी बेनिफिट नहीं ले पाए, बड़ा दुख है कि दो बार हमारे बेनिफिट नहीं ले पाए। अब आ जाते हैं यहां, यहां उम्मीद है कि मिल जाएगी। मेरा सैलरी इनकम था पांच लाख पचास हजार और फिर मैंने एचपी का लॉस दिखाया। क्यों लॉस आया? ट्वेंटी फोर बी के अकॉर्डिंग मेरा इंटरेस्ट का, और मैं पचास हजार का बेनिफिट लेना चाहता हूं। क्या सरकार हमें अलाउड कर देगी? सर सरकार फिर से अलाउड नहीं करेगी सर, हमें इसका भी अलाउड नहीं करेगी। यानी सर हमारे तीस, बीस और पचास, एक लाख रुपए तक का मेरा जो पैसा था ब्याज का, जो सरकार ने मुझे प्रॉमिस किया था ट्वेंटी फोर बी में देंगे डिडक्शन, लेकिन एक लाख रुपए तक का तो सरकार ने दिया ही नहीं, लोन लेके हम बैठे हैं। चलिए सर अगले साल आ जाते हैं, अगले साल आ जाते हैं। मैंने सैलरी पांच लाख पचास हजार और एचपी का लॉस मानते हुए मैंने ट्वेंटी फोर बी का डिडक्शन ले लिया सर चालीस हजार रुपए। अब भी सरकार क्या कहने वाली है? क्या ट्वेंटी फोर डी का डिडक्शन जो बी का, ट्वेंटी फोर बी का डिडक्शन जो है देगी या नहीं देगी? क्यों देगी सर? क्योंकि घर है, यानी ये वाली दे देगी। यानी आपको टेंशन है सर, यानी यहां से लेके यहां तक का जो ब्याज बनता है उस ब्याज का डिडक्शन आपको नहीं मिला, इसके लिए आप सरकार से लड़ाई कर सकते हो कि ये मिलना चाहिए जो आप नहीं दे रहे हो। गवर्नमेंट ने बोला ठीक है भाई, हम आपको डिडक्शन देंगे और आप क्लेम कर सकते हो बड़े इजीली, लेकिन इत-, इतना सारा इकट्ठा करके एक बार में तुम हमारे ऊपर बर्डन डालोगे, हमारी इनकम तो मर जाएगी। तो ये जितने भी इंटरेस्ट है सब जोड़ लो। तो मैंने बोला कि जोड़ के सर कितना इंटरेस्ट बन गया टोटल? एक लाख। टोटल तो वैसे एक चालीस है, लेकिन हम लड़ाई जिसके लिए कर रहे हैं उसकी बात करेंगे, एक लाख। तो बोला इसको हम आपको बेनिफिट देंगे पांच सालों में, वन बाय फाइव में, यानी आने वाले सक्सीडिंग फाइव ईयर में। और सक्सीडिंग क्या, यहीं से, यहीं से जिस साल से आपका घर बना है उसी साल से आपको गिन लीजिए, एक साल ये हो गया, हाँ 2021-22 में, फिर 22 23 23 24 24 25, जब तक पाँच साल पूरे नहीं हो जाते, यानी हर साल आप एक्स्ट्रा बीस बीस हजार रुपए माइनस करते रहिए। किसके नाम से? ये वो इंटरेस्ट है जब आपका घर बना नहीं था तब के इंटरेस्ट का बेनिफिट दिया जा रहा है, और जब घर नहीं बना होता तो बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। उसे क्या बोलते हैं? प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। यानी सर प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का मतलब वो ब्याज है जिसका बेनिफिट आपको नहीं मिला था। लेकिन प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड में बच्चे क्या समझते हैं और कहां पे सबसे ज्यादा एरर कर देते हैं वो देखिए। वो बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड मतलब घर सर जनवरी में बना है तो यहां से यहां तक का हो गया ना pre construction period. Pre construction जब घर बना उससे पहले का प्री कंस्ट्रक्शन। लॉ कहता है भाई मैं तुम्हें ये नहीं बोल रहा घर बनने से हमारा कोई लेना देना नहीं है, जिस साल का आपने इंटरेस्ट का बेनिफिट नहीं लिया उसे बोल रहे हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, ना कि आप बोलो कि सर घर अब बना है इससे पहले का पीसीपी यानी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड मानेंगे। तो यहाँ पे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कहां से कहां तक होगा? एक चार दो हजार अठारह से लेके एक चार दो हजार इक्कीस, नहीं इक्कीस तो नया साल हो गया, यानी इससे जस्ट बिफोर इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, यानी सर जिस साल हमारा घर कंप्लीट हो जाता है, व्हाटएवर किसी भी टाइम कंप्लीट हो रहा हो, उससे पहले वाला ये वाला जो एरिया हमें नजर आता है ना कि सर ये भी तो घर नहीं बना, लेकिन ये प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का पार्ट नहीं माना जाएगा क्योंकि ये वाला इंटरेस्ट का बेनिफिट आप ले चुके। तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कौन सा पीरियड होता है? वो पीरियड जिसके अंदर हमें इंटरेस्ट का बेनिफिट, ना कि जिसमें घर नहीं बना, ऐसा नहीं होता। क्योंकि लैंग्वेज में और आप वर्ड देखोगे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड तो समझ में आता है भैया घर बनने से पहले जितना समय है वो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड है, लेकिन ऐसा नहीं है। जिस समय का आपको इंटरेस्ट का बेनिफिट नहीं मिला उसे बोलेंगे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, और उसका इंटरेस्ट कितने सालों में आपको दिया जाएगा? पांच सालों में बराबर बराबर आपको आगे आने वाले अपकमिंग ईयर के अंदर दे दिया जाएगा। तो ये सारी बातें कहाँ है? ट्वेंटी फोर बी चल रहा है। तो सर यहां पे हमें इस साल में डिडक्शन में चालीस हजार लेने जाऊंगा, लेकिन चालीस नहीं मिलेगा मुझे, इस साल में मिलेगा बीस हजार एक्स्ट्रा वाला, यानी टोटल साठ हजार माइनस कर पाएंगे हम। समझ रहे हो बात को आप? कितना माइनस कर पाएंगे? चालीस हजार तो करंट ईयर का इंटरेस्ट और बाकी का पुराने वाला जो चलता आ रहा है उस इंटरेस्ट को भी हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे। हाँ, दो लाख से ऊपर जाएगा या दो लाख से कम होगा वो डिपेंड करेगा कि घर किराए पे है या घर क्या है आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड, उसके ऊपर डिपेंड करेगा टोटली। तो पहले यहां तक देखिए आपको क्या समझ में आया किस समय को हम प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कहेंगे। मेन ये मुद्दा है सबसे इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर अलग से बच्चों का सवाल रुकता है ना तो सिर्फ इसी सेक्शन की वजह से रुकता है, बाकी house property में कोई भी ऐसा सेक्शन नहीं है जो आपको रोक पाए। अकेला जो लॉ है वो यहीं पे है जो सबसे ज्यादा टेंशन देता है आपको। सर ये दो लाख के साथ में एंट्री करेंगे नहीं, दो लाख टोटल मिला के है। अगर आपका मान लो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड आपका एक एक साठ का बन रहा होता और ये चालीस का, तो टोटल मिला के दो लाख है, ऐसा ना समझे करंट ईयर का दो लाख और पीसीपी का अलग से, नहीं, टोटल मिला के ये दो लाख रहने वाला है अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो। सर ये चालीस हजार के बाद अलग से करेंगे, बिल्कुल चालीस हजार के बाद हम अलग से करेंगे इसका डिडक्शन, यानी टोटल मिला के मैं कह दूं भैया साठ हजार एक साथ माइनस कर दो, कभी भी एग्जामिनर नहीं बोलेगा ये साठ हजार कैसे लिखे या मुझे बताओ। एक छोटा सा एक सवाल ले लेते हैं इस पे, ताकि आपको और क्लियर हो जाएगा सवाल कैसा पूछा जाएगा और हमें जवाब कैसा देना है, ठीक है ना। तो हमने सर हेडिंग डाला था प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, सबसे पहले दिमाग में डालना है प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड क्या होता है। चलो इस वाले सवाल में बता दो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड किस डेट से लेके किस डेट तक होगा। एक अप्रैल 2015 से लेके 2018। इसमें घर बनानी है क्या, इसको पीसीपी में लेंगे हम? नहीं, क्योंकि यहाँ तो ब्याज का बेनिफिट मिल चुका है। चलिए सर आगे चलते हैं, एक सवाल देखते हैं, आपकी किताब का सवाल है ये। <clears throat> और याद रखिएगा 24B न्यू रिज्म में नहीं मिलता, 24B न्यू रिज्म के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा, ओल्ड में मिलेगा, न्यू में नहीं मिलेगा। तो सवाल कुछ ऐसा ही आपके लेटेस्ट बुक के अंदर ये गिवन है। मैंने इनफैक्ट इसलिए इलस्ट्रेशन नंबर भी चेंज नहीं करता मैं, सो that आपको थोड़ा सा क्लियर हो और दिक्कत ना हो, ठीक है। सवाल हर किसी को साफ साफ दिख रहा है, जिसके पास किताब है उसको भी कोई दिक्कत नहीं, जिसके पास नहीं है सवाल सामने है, हर किसी को पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए सर पढ़ लेते हैं क्वेश्चन। कहता है ये SSC has one house property Vasant Kunj में, दिल्ली में ही है। He stay with his family in his house, अपने घर परिवार के साथ रह रहा है ये जो भी एसएससी है। The rent of similar property is neighbourhood, आस पड़ोस वालों का छप्पन हजार रुपए महीने का है सर, द छप्पन पर एनम साल का है। कहता है द म्युनिसिपल वैल्यू अट्ठाईस हजार एमवी आता है, बोलता है municipal municipal tax paid in respect of that property are पांच हजार इंक्लूडिंग एक हजार अर्लियर ईयर। सर पांच हजार का पेमेंट किया, एक हजार पुराना पेमेंट किया, तो कितने का डिडक्शन मिलेगा, चार का या पूरे पांच का? बताइए कितना है म्युनिसिपल टैक्स में मिलेगा, जवाब दीजिए फटाफट। लाइन पढ़िए सामने, कितना मिलने वाला है? पूरे पांच हजार रुपए का मिलेगा, क्योंकि बोला गया था जितना पेमेंट करोगे सारा मिल जाएगा। ठीक है सर।
आगे क्वेश्चन में कहता है द house was construct उन्नीस सौ अट्ठानवे में और लोन टेकन था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में था कंस्ट्रक्शन के लिए और लोन टेकन था एचडीएफसी बैंक से ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 2021-22 the SSC refund, ये हाँ जीरो है, रिफंड करता है दो लाख अस्सी हजार विच इंक्लूड दो लाख हजार अठारह हजार एज करंट ईयर का इंटरेस्ट। आपका दो लाख अठारह हजार करंट ईयर का इंटरेस्ट है। Compute the income from house property, income from house property करना है इफ एसएससी आपका does not opt new regime, new regime 115 B A C जो है ये न्यू रिजिम है, तो इसने ऑप्ट नहीं किया और एक बार बोलता है ऑप्ट करें तो क्या होगा। What would be your deduction amount if interest on loan taken after एक चार दो हजार नौ के बाद हो तो क्या होगा। प्रॉपर्टी कंप्लीटेड दिसंबर 2010, प्रॉपर्टी कंप्लीट हो गया 2010 में, यानी लोन लिया, लोन लेने के बाद प्रॉपर्टी कब कंप्लीट हो चुका है हमारा 2010 में। पहले वाले केस में प्रॉपर्टी कब कंप्लीट हुआ बस ये बताया कि इसने लोन लिया इस डेट पे एचडीएफसी से कंप्लीट कब हुआ नहीं हुआ। तो सबसे पहले एक कॉमन सेंस लगाई, चलिए फटाफट से फॉर्मेट बना लेते हैं एमबी और ये ले लेते हैं दोनों चीजें। बड़ा सिंपल सा सवाल है। यहाँ पे पीसीपी का कोई जवाब नहीं, मतलब पीसीपी का कोई काम ही नहीं है। सर पीसीपी का क्यों नहीं कोई काम है, अभी देख लेते हैं। ये हम कर लेते हैं ओल्ड वाले से, ये न्यू वाले से। सबसे पहले लीजिए sir F R sorry M M V. अब ध्यान से देखिएगा ना, तो ये घर किसके लिए था सर, सेल्फ ऑक्यूपाइड या किराए पे? सर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो इसका मतलब सर मैं सीधा एनएवी ना कर दूं। भैया नेबरहुड क्या बोल रहा है, म्युनिसिपल वैल्यू क्या बोल रहा है, ये सब खत्म, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड एनएवी जीरो। माइनस क्या करेंगे, नहीं एनएवी जीरो आ गया यानी एमटी भी था, क्या एमटी माइनस करना था इसमें? सेल्फ ऑक्यूपाइड में एमटी माइनस करने नहीं दिया जाता। अब आ जाते हैं सर 24 ए के ऊपर जो कि नहीं मिलेगा। अब आ जाते हैं 24 बी जो कि हमारा ओल्ड रिजिम में मिलेगा और न्यू में नहीं मिलेगा। सर इसने लोन कब लिया था, पहला पॉइंट पहले, दूसरा पॉइंट बिल्कुल अलग सेपरेट क्वेश्चन है। लोन कब लिया था, 1999 से पहले, और इंटरेस्ट कितना पेड किया उसने करंट ईयर में 2 लाख, तो सर माइनस कितना करे, तीस हजार। तो यहाँ पे हमारा एचपी इनकम आ जाएगा माइनस का तीस हजार और यहाँ कुछ भी नहीं रहेगा, जीरो रहेगा। सर माइनस तीस हजार करके फायदा, बिल्कुल फायदा रहेगा क्योंकि हमारे पास इसका बेनिफिट दूसरे इनकम से सेट ऑफ करने में आएगा, जो कि एक चैप्टर है set off and carry forward, जिसमें सीखेंगे हम कि एक के लॉस को दूसरे इनकम से कैसे हम कंपनसेट कर पाएंगे। ये तो हो गया सर सवाल नंबर वन का पॉइंट का, और ये सवाल नंबर टू। तीसरा पॉइंट कहता है कि आप मान लो, मान लो आपका इंटरेस्ट जो है, आपका घर कंप्लीट हुआ दो हज़ार दस में और लोन लिया एक चार दो हज़ार नौ के बाद, तो सर तीसरे सवाल का जवाब आपका यहां पे भी अगेन एनएवी क्या रहेगा, जीरो रहेगा एनएवी, माइनस ट्वेंटी फोर ए और minus twenty four, sir twenty four A तो फिर जीरो और ट्वेंटी फोर बी। अब यहां पे क्या प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड निकाला जाएगा, तो जवाब है सर प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड तो अगर कंस्ट्रक्शन से पहले लिया तो डेफिनेटली क्वेश्चन क्या कहता है कि घर कंप्लीट आपका होता है दो हज़ार दस में और लोन कब लिया आपने, इस रेट पे। अब यहां पे इंटरेस्ट रेट वगैरह नहीं है, सीधा फ्लैट आपको ये रेट दे रहा है कि दो लाख अठारह हजार, तो आप माइनस कितना कर पाओगे, एग्जामिनर ने ब्याज कैलकुलेट करके दे दिया। अभी जो हमने ये चीजें सीखा था ना पीछे कि ऐसे करेंगे, ये होगा, आगे जाएगा पीछे जाएगा, जब आपको ब्याज निकाल के ना दे, हमें ब्याज निकालना पड़े तब ये काम करना है। अगर एग्जामिनर हमें ब्याज निकाल के दे दे तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो यहाँ पे सर जवाब आ जाएगा हमारा दो लाख, दैट्स इट, हमारा आंसर डन, एचपी हमारा। और ये भी क्या है सर, नेगेटिव में, लॉस में, ठीक है। चलिए एक और सवाल देखिए, पहले इस सवाल में बताइए किसी का डाउट, ये हर किसी को क्लियर है कैसे किया, बड़ा बेसिक सा सवाल था, बताइए किसका क्या डाउट है। पहले तीस हजार माइनस करने दिया गया क्योंकि loan taken if before, before loan taken हो उन्नीस सौ निन्यानवे तो तीस हजार मैक्सिमम लिमिट है, चाहे किस लिए भी हो। चलिए एक सवाल और, इस सवाल में सारा कैलकुलेशन हो जाना चाहिए। रेट दे रखा है क्या? नहीं दिया। चलो एक और सवाल ले लेंगे। चलिए सर, चलिए क्वेश्चन में क्या कहता है, illustration are on a house property Delhi, 60% property आपका let out 15,000 per month, 40% self occupied. तो जब सर ये आपका जो है वो किस बेसिस पे है सर, एरिया। तो एरिया के केस में सब कुछ बट जाएगा हमारा, यानी सर क्या क्या बटेगा, यहाँ पे देखा जाए तो हमारा बटने वाला है 60% और 40%। साठ, सिक्सटी परसेंट क्या है let out, और ये क्या है एसओ यानी सेल्फ ऑक्यूपाइड। कहता है compute his income from house property following information submitted. Particular में आपको गिवन है एमवी दे रखा है हाउस का, एमवी, एमवी कितना है 2 लाख, तो हमें इसे बांटना पड़ेगा क्योंकि आपको याद है मैंने बताया था कि जब कभी भी इस तरीके का सिचुएशन आता है तो सबको हम परसेंटेज रेशो में बांट देते हैं। तो बटेगा ये एक बीस अस्सी हजार। इसके बाद एफ आर दो लाख सॉरी बाईस हजार रुपये महीने की बोल रहे हैं, यहाँ पे कुछ नहीं बोला, तो इसका मतलब सर ये होगा 22,000 गुणा में 12, जो कि क्या निकल के आएगा बताइए फटाफट। 2 लाख सर दो चौसठ को दो रेशो में बांट दीजिए, 40 और 60 क्या आ गया 150 और 158 और अगला, हाँ जी ध्यान दीजिए क्या हो गया। आगे देखिए फेयर रेंट के बाद स्टैंडर्ड रेंट पे आ जाते हैं, 20,000 महीने का सर एसआर है तो 20,000 महीने के हिसाब से देखा जाए तो टू फोर्टी, टू फोर्टी को बांट दीजिए रेशो में, 144 और कितने 96। सर आगे आ जाते हैं म्युनिसिपल टैक्स पेड 30,000, सब कुछ बटेगा सब कुछ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम क्या निकाल ले सर, सबसे पहले निकाल लीजिए आप एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट में देखा जाए तो इन दोनों में से हायर हायर ये वाला पार्ट है, इन दोनों में से लोअर यानी 144। यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट कुछ आएगा नहीं। यहाँ पे A triple R actual rent receive and receivable, A triple R यहाँ पे क्वेश्चन कहता है जी मैंने किराए पे चढ़ाया है 15,000 रुपये महीने के हिसाब से, दैट इज 180, और यहाँ पे कुछ होगा नहीं। इन दोनों में से जो भी हायर बनेगा उसको नाम दे देंगे ग्रॉस एनुअल वैल्यू यानी जी ए वी, दैट इज क्या आएगा यहाँ पे 180, यहाँ पे 0। लेस करेंगे क्या म्युनिसिपल सर म्युनिसिपल टैक्स अगर माइनस करना है तो हमें ध्यान देना चाहिए म्युनिसिपल टैक्स कितना था? तीस हज़ार। तीस हज़ार को भी दो पार्ट में बांट दिया जाएगा। अठारह और यहाँ पे तो अलाउड ही नहीं है। तो सर यहाँ पे म्युनिसिपल टैक्स पेड करने के बाद आ गया N A V one sixty two. अब सर माइनस करेंगे हम यहाँ पे ट्वेंटी फोर ए जो कि एक स्टैंडर्ड डिडक्शन है, और माइनस करेंगे twenty four B. Sir twenty four A one sixty two two one sixty two का क्या आता है हमारा बताइए? कितने परसेंट सर? फोर्टी एट सिक्स हंड्रेड आ गया यहाँ, और इसमें तो मिलेगा नहीं क्योंकि ज़ीरो पहले से ही है। अब आगे बात करते हैं, कहता है interest on money borrowed purchase house property which acquired in 2010 में, ए 2010 में लिया था, उसके ऊपर हमने इंटरेस्ट पेमेंट किया, कैलकुलेट करके दे रहा है, दैट इज 180। तो 180 माइनस करेंगे, लेकिन दो सेक्शन में बटेगा ये 180, तो 180 का आपका 60 परसेंट क्या आएगा? एक लाख, और दूसरे का 70। अगर ये घर हुआ, अगर ये घर हुआ रिपेयर के लिए लोन, तो सर यहाँ कितना मिलेगा? अगर रिपेयर के लिए होता तो यहाँ पे तो 108 ठीक है क्योंकि लेट आउट है, लेट आउट में कोई लिमिट डिसाइडेड नहीं है, लेकिन अगर रिपेयर के लिए होता तो यहाँ बहत्तर जा रहा है, तो यहाँ कितना मिल जाता? मैक्सिमम लिमिट लग जाता कितना? तीस हजार रुपए का लग जाता। क्या यहाँ पे घर किस लिए लिए लिया है? कहता है interest on borrowed for purchase of house, तो रिपेयर के लिए तो है नहीं। अब टैक्सेबल आ जाएगा इनकम हमारा, इनकम फ्रॉम आईएचपी कर रहा हूं, income from house property, बताइए माइनस करके, ये तो 72 और ये सिर्फ चौवन सौ, फिफ्टी फोर हंड्रेड। देखिए ये दो डिजिट आया है, fifty four hundred positive, seventy two thousand negative. पूछा गया कि आप बताइए टोटल हाउस प्रॉपर्टी इनकम क्या होगा, तो हम लिखेंगे computation of IHP income, income from house property, house जो कि आपका है सेल्फ ऑक्यूपाइड, वहां से सेवेंटी टू थाउजेंड नेगेटिव, हाउस जो कि है लेट आउट, वहां से fifty four hundred positive, total income बता दीजिए, टैक्सेबल इनकम बताइए, माइनस कर दीजिए बहत्तर में से चौवन, तो बासठ हजार छियासठ, सिक्सटी सिक्स, यही आएगा। ये था हमारा इसका सवाल। एक और सवाल देखेंगे, पहले इसमें देख लीजिए कोई दिक्कत। हाँ नेगेटिव का, इस पर टैक्स देना नहीं है, हम इनकम सेट ऑफ करेंगे। एक और सवाल लेंगे, पहले यहाँ देख लीजिए।
हाँ देखो सेल्फ ऑक्यूपाइड में जीरो ही लिया है।